नमस्कार, kashish news का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और मैं करिश्मा आपके साथ फटाफट अंदाज में नजर डालेंगे आज की पांच बड़ी खबर पर। और सबसे पहले बात उमेश पाल हत्याकांड मामले की। उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी गैंगस्टर अतीक अहमद प्रयागराज पहुंच गया है। उसे नैनी जेल में हाई सिक्योरिटी के बीच रखा गया है। ये मंगलवार 28 मार्च को उसे प्रयागराज के स्पेशल एमपी एमएलए कोर्ट में पेश किया जाएगा और अतीक के काफिले के साथ उसकी बहन और वकील भी चल रहे थे। गुजरात के साबरमती जेल से प्रयागराज लाने तक की बात करें तो 26 मार्च को सुबह यूपी एसटीएफ के अफसर और 30 हथियारबंद जवान अहमदाबाद पहुंचे और शाम 4 बजे तक गुजरात पुलिस से अतीक की कस्टडी की प्रक्रिया पूरी की। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच पांच बजकर चौवालीस मिनट पर अतीक जेल गेट से बाहर आया और फौरन उसे वैन में बैठा दिया गया। इस दौरान मीडिया से बातचीत में उसने कहा कि यूपी एसटीएफ मेरी हत्या कर देगी। एसटीएफ का काफिला अहमदाबाद से राजस्थान के उदयपुर कोटा होते हुए मध्य प्रदेश में शिवपुरी के रास्ते उत्तर प्रदेश पहुंचा। 1300 किलोमीटर की दूरी तय करने में टीम सात जगह रुकी है। तो अब बात बिहार की, तो बिहार बीजेपी के नए सम्राट यानी नए प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी पटना एयरपोर्ट पहुंचे, जहां पार्टी नेताओं ने उनका भव्य स्वागत किया। वहीं आपको बताएं कि पटना हवाई अड्डा पर पार्टी के हजारों कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। राजधानी पटना के अलग-अलग जगहों पर कार्यकर्ताओं ने सम्राट चौधरी का जोरदार स्वागत किया। वहीं पार्टी कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय, आर के सिंह, नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा, निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल समेत सभी नेताओं मौजूद रहे। सभी ने अपने संबोधन में पार्टी को मजबूत करने की बात कही। वहीं सम्राट चौधरी ने लोकसभा यानी 2024 का लोकसभा चुनाव और 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव में बीजेपी का परचम लहराने का दावा किया। और अब बात बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की करें तो डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पिता बन गए हैं और राजश्री मां, क्योंकि राजश्री ने एक पुत्री को जन्म दिया है। और ऐसे में देखिए तो एक तरफ चैत्री नवरात्रि और दूसरी तरफ चैती छठ, और इस बीच पुत्री धन की प्राप्ति हुई है तेजस्वी यादव को, जिसको लेकर लालू परिवार में खुशी का माहौल देखा जा रहा है। और वहीं आपको बताएं कि तेजस्वी की बेटी की पहली तस्वीर सामने आई जिसमें उसका चेहरा दिख रहा है। हॉस्पिटल में बेड पर पत्नी राजश्री के बगल में उनकी बेटी है। वहीं पास ही डिप्टी सीएम बैठे हैं जो अपनी बेटी को देख रहे हैं, प्यार कर रहे हैं। उसका चेहरा अपने पापा से मिलता है। तेजस्वी ने यह तस्वीर खुद ट्वीट की है। उन्होंने अपनी पत्नी बेटी की चार तस्वीरें साझा कर लिखा है, खूबसूरत अवर्णनीय एहसास। बेटे के जन्म से ही जहां पूरे परिवार में खुशी का माहौल है, वहीं चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद यादव की जमानत रद्द करने की सीबीआई से मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने laluyadav को जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। मामले की अगली सुनवाई अब चार सप्ताह बाद होगी।
सीबीआई ने झारखंड हाईकोर्ट के उस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल कर चुनौती दी है, जिसमें लालू यादव को जमानत पर रिहाई मिली है। लालू को झारखंड हाईकोर्ट ने दुमका और चाईबासा कोषागार मामले में जमानत पर रिहा करने का आदेश दिया था। सीबीआई ने इसी का विरोध किया। और अब बात करें झारखंड की तो राजधानी रांची में आपको बताएं कि प्रोजेक्ट भवन में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा राज्य के माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन करने वाले अड़सठ छात्र छात्राओं को सम्मानित किया गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी को सम्मानित किया। ये सभी बच्चे झारखंड एकेडमिक काउंसिल और सीबीएसई और आईसीएसई की परीक्षा में प्रथम तीन स्थान हासिल किया है। छात्रों को सम्मानित करने के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि बिना किसी भेदभाव के छात्रों को छात्रों का उत्साह बढ़ाने के लिए शिक्षा विभाग ने कई योजनाएं शुरू की है। अच्छे स्कूलों में एडमिशन के लिए पैसे, लैपटॉप, मोबाइल सहित कई बेसिक जरूरत की चीजें सरकार की तरफ से मुहैया कराई जाए। हमने इस सोच के साथ ये योजना शुरू की है। और अब बात चैती छठ की, तो लोक आस्था का महापर्व चैती छठ का बात करें तो तीसरे दिन अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ छठ व्रतियों ने दिया है। क्योंकि आपको बताएं कि बिहार झारखंड में अलग अलग घाटों पर पूरी सुरक्षा व्यवस्था के साथ व्रतियों ने भगवान भास्कर को अर्घ दिया। राजधानी रांची में प्रशासन की ओर से व्रतियों की सहूलियत के लिए सभी व्यवस्था की गई। वे पटना के गंगा घाटों पर भी सभी तरह की मुकम्मल व्यवस्था की गई। दानापुर से पटना सिटी तक के छप्पन गंगा घाटों पर व्यवस्था की गई है। जिला प्रशासन की ओर से पानी के अंदर बैरिकेडिंग, चेंजिंग रूम, व्रतियों के ठहरने के लिए शेड, अस्थायी शौचालय, शुद्ध पेयजल, रोशनी घाटों और के बाहर जो वाहन पार्किंग, ड्रॉप गेट आदि की व्यवस्था की गई है। और कल यानी कल आपको बताएं कि उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के साथ ही चार दिवसीय चैती महापर्व छठ का समापन हो जाएगा। तो ये थी आज की पांच सबसे बड़ी खबर। फिर होगी मुलाकात पांच बड़ी खबरों के साथ और साथ ही आगे और भी वीडियो देखने के लिए आप kashish news के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए ताकि हर खबर से जुड़ी अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए kashish news. नमस्कार।